नमस्कार, मैं Abhishek Pandey और आप देख रहे हैं News24 Bite. अप्रैल 2016 को बिहार में पूर्ण शराबबंदी की घोषणा होते ही जिन लोगों को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार महानायक लगे थे, आज वही लोग उन्हें कोस रहे हैं। देखा जाए तो इस फैसले से महिलाएं बहुत खुश थी, क्योंकि सबसे ज्यादा शराब की वजह से महिलाओं को ही परेशानी झेलनी पड़ती है। वहीं समाज का कुछ तबका इस कानून का विरोध कर रहा था, उन्हें शराबबंदी कानून तुगलकी फरमान के जैसा लगने लगा था। फिर भी सरकार एवं कुछ पढ़े लिखे जागरूक तबके इस कानून को बिहार के लिए लाभदायक बता रहे थे। उनका कहना था कि इस कानून से समाज के हित में अच्छा प्रभाव होगा, लोग नशा करना बंद करेंगे जिससे उनकी स्थिति अच्छी होगी, पारिवारिक कलेश खत्म होगा, नशा की वजह से ही समाज में बहुत सी क्राइम होती है जो कि खत्म हो जाएगी। लेकिन क्या किसी ने सोचा था इस बिहार सरकार के कानून का सरेआम खिलवाड़ होगा, इस कानून की आबरू सरेआम नीलाम की जाएगी, वो भी सरकारी मुलजिमों के हाथों। आम जनता तो छोड़िए, क्या पुलिस क्या नेता सब इस कानून का सरेआम मजाक उड़ा रहे हैं। यह कानून महज एक खेल बन के रह गया है। लोग इस कानून का गलत फायदा भी उठा रहे हैं, बहुत से लोगों को गलत तरीके से फंसाया भी जा रहा है। वैसे बिहार में शराब पीने के जुर्म में अभी तक लगभग एक लाख से ज्यादा लोग गिरफ्तार किए गए हैं। राज्य की अदालतों और जेलों में क्या आलम होगा आप अंदाजा इससे लगा सकते हैं। हर रोज हजारों लीटर शराब जब्त होती है, लोग पकड़े जा रहे हैं। इस बात से यह भी मालूम होता है कि किसी को इस कानून का बिल्कुल डर नहीं है। आम जनता की बात तो छोड़ ही दीजिए, मंत्री, विधायक एवं सरकारी मुलजिमों के पार्टियों में खूब शराब चल रही है। बहुत सी ऐसी बड़ी पार्टियों में पुलिस ने रेड कर लाखों की शराब जब्त भी किया है। राज्य का कोई भी ऐसा चौक चौराहा नहीं जहां जहां शराब नहीं मिलती है या शराब का कारोबार नहीं होता, फिर भी प्रशासन मौन है। इस कानून की वजह से बिहार उत्तर प्रदेश बॉर्डर, नेपाल बीरगंज बॉर्डर पर तैनात पुलिस वाले की तो मानो जैसे लॉटरी खुल गई है, उनकी तो आजकल चांदी हो रखी है। News24bite के विश्वसनीय सूत्रों से मालूम चला है कि बॉर्डर इलाके में सटे जितने पुलिस स्टेशन या चौकी है, उनके बड़े अफसर इस धंधे में संलिप्त हैं, या कहे तो उन्हें हर महीने मुंह बंद करने के लिए एक मोटी राशि पहुंचाई जाती है। अप्रैल 2016 से पहले और अब में केवल बस यही अंतर है, जो शराब पहले 250 की थी, आज वो हजार रुपए की मिल रही है। पहले हर जगह खुलेआम बिक रही थी तो आज छुपा के। पहले लोगों को शराब के लिए दुकान पर जाना होता था तो महज आज एक फ़ोन कॉल की ज़रूरत है, शराब घर तक पहुंच जाती है, बस कीमत थोड़ी ज़्यादा अदा करनी पड़ती है। देखा जाए तो शराब पूर्ण रूप से बंद हो या बिहार सरकार कभी चाहती ही नहीं। उनका केवल मकसद शराबबंदी के नाम पर लोगों का वोट बैंक की राजनीति थी, खासकर महिला वर्ग। ये सब जानते हैं कि अगर पुलिस एवं बड़े नेता इन शराब माफियाओं का साथ देना बंद कर दे तो बिहार में शराब बिकना बिल्कुल ही बंद हो जाए। अगर बिहार सरकार सच में चाहती है कि बिहार में शराब पूर्णतः बंद हो जाए तो शराबबंदी के प्रति सख्त कदम उठाए, लूप होल खत्म करे, ढुलमुल तरीका अपनाना बंद करे, आम जनता के साथ साथ नेताओं एवं अफसरों के लिए भी सामान्य कानून व्यवहार करें। हालांकि शराब की बढ़ती घटनाओं को देखते हुए नीतीश सरकार पिछले कुछ दिनों से सख्त हुई है और शराब की बिक्री रोकने के लिए कठोर कदम उठा रही है। वहीं नीतीश कुमार शराबबंदी को लेकर लगातार समीक्षा बैठक कर रहे हैं। अब देखना है नीतीश कुमार का यह पहल कितना कारगर होता है। Bureau report, news 24 bite.